स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम कंटिन्यू डिस्कस करने वाले हैं क्लास 10th का आपका जो मैथ का सब्जेक्ट है यानी कि गणित का, इसके प्री बोर्ड के एग्जाम के लिए एक most important sample question paper के बारे में और कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ, ठीक है। और ये सैंपल पेपर बच्चों अभी कुछ ही दिनों में मैथ का आपका जो प्री बोर्ड का एग्जाम होने वाला है बच्चों, ठीक है, जैसे कि आपको पता है कि 16 दिसंबर 2024 को मैथ का आपका प्री बोर्ड का एग्जाम होने वाला है। तो इसी के लिए हम अपना जो सबसे पहला सैंपल पेपर डिस्कस कर रहे थे बच्चों, तो ये वीडियो इसी पेपर के पार्ट नंबर 2 की वीडियो रहने वाली है। आप सभी ने पार्ट 1 को बहुत अच्छा प्यार दिया, अच्छे लाइक भी किए, कमेंट भी अच्छे आए। तो अब हम पार्ट 2 को डिस्कस करने वाले हैं। जिसने भी पार्ट 1 को नहीं देखा है बच्चों, तो पार्ट 1 का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पे आई बटन में भी आप जाके जरूर से देख लेना, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है वो वाली। चलो देखो पेपर का पैटर्न पहले देखते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। तो पेपर आपका जो है वो 3 घंटे का आएगा और 80 नंबर का आएगा। पेपर के पैटर्न को समझने के लिए हम इसके सामान्य निर्देश पढ़ते हैं। पेपर आपका 5 खंड में बटा हुआ होगा, जैसे कि खंड आ जो है इसमें आपके 20 एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे एक एक नंबर के। खंड बा के अंदर 5 प्रश्न होंगे 2 नंबर के। खंड सा के अंदर 6 प्रश्न होंगे 3 नंबर के। खंड दा के अंदर 4 प्रश्न होंगे 5 नंबर के। और खंड ई के अंदर 3 क्वेश्चन होंगे बच्चों आपको केस आधारित वाले, ठीक है, 4-4 नंबर के। बाकी 2 नंबर वाले जो 5 नंबर वाले जो, 2 नंबर वाले जो क्वेश्चन है ना, इनमें आपको 2 क्वेश्चन में चॉइस मिलेगी, 3 नंबर वाले में 2 क्वेश्चन में चॉइस मिलेगी और 5 नंबर वाले में भी 2 क्वेश्चन में चॉइस मिलेगी, ठीक है। चलो याद रखो बच्चों, जब आप किसी भी परिमेय को सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो आपके लिए यहाँ पे पाई का मान 22/7 है और कैलकुलेटर का उपयोग वर्जित है। इसी तरह से जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से देख लीजिए, सेक्शन ए के अंदर आपके 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है 1 मार्क्स के, सेक्शन बी के अंदर 5 क्वेश्चन है 2 मार्क्स के, सेक्शन सी के अंदर 6 क्वेश्चन है 3 मार्क्स के, सेक्शन डी के अंदर 4 क्वेश्चन है 5 मार्क्स के एंड सेक्शन ई के अंदर 3 क्वेश्चन है केस बेस्ड एंड 4 मार्क्स के, ठीक है। बाकी आप देख सकते हैं कि आपको पाई का मान 22/7 लेना है और कैलकुलेटर का उपयोग करना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पेपर का पैटर्न। तो चलिए बच्चों अब हम अपने इस सैंपल पेपर के पार्ट नंबर 2 के जो क्वेश्चंस है इसको देखते हैं। इस वीडियो को आप सभी बच्चे बिल्कुल एंड तक जरूर देखिएगा, बहुत अच्छी तैयारी करवाऊंगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों वीडियो को शुरू करते हैं।
यहाँ से शुरुआत होगा बच्चों खंड गा, ठीक है। तो मैं पेन को एक बार पतला कर दूं ताकि आपको समझ में आए। देखिए क्वेश्चन नंबर 26 जो है हमारा, ठीक है ना, क्वेश्चन 26 ये क्या कहता है कि दो संख्याओं के अंतर का आधा दो है, ठीक है। दो संख्याओं का अंतर कितना है, आधा है, दो।
बड़ी संख्या और छोटी संख्या के दो गुने का योगफल तेरह है तो संख्या ज्ञात कीजिए। ध्यान से सुनिए क्या कहा गया है कि दो संख्याओं के अंतर का आधा दो है, ठीक है, और बड़ी संख्या और छोटी संख्या के दोगुने योगफल का, मतलब दोगुना जो योगफल है वो तेरह है, तो आपको यहाँ पे संख्या याद करनी है। तो आइए फटाफट से सॉल्व करेंगे। यहाँ पे लगाएंगे हम अपना फॉर्मूला, ठीक है। फॉर्मूला लगाएंगे तो हम क्या बोलेंगे, सबसे पहले तो माना कि जो हमारी संख्याएं हैं वो x और y हैं, ठीक है। तो यहाँ पे x और y हो गया, तो प्रश्न के अनुसार एक बटा दो x minus y is equal to two, तो यहाँ पे हमारी जो समीकरण है वो क्या बन जाएगी, x माइनस में x minus y is equal to four बन जाएगी हमारी, ठीक है। अब इस ये तो होगी हमारी पहली बात। दूसरी, x प्लस में two y is equal to thirteen हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो अब हम पहले को और दूसरे को जोड़ेंगे, ठीक है। तो पहला और दूसरे को जब हम हल करेंगे तो हम क्या पाएंगे, x is equal to four, क्योंकि तेरह में से चार गया तो कितना बचा, सात चार, ये तो ग्यारह होता है, अच्छा ये सात आया, ठीक है, यहाँ पे सात आ गया, और y जो है वो कितनी निकल गई, तीन निकल गई। तो एक संख्या हमारी जो है बड़ी वाली सात है और छोटी वाली हमारी तीन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सॉल्व कर लिया अच्छे तरीके से। बड़ी संख्या यानी जो संख्या वो हमारी कितनी निकल गई, संख्या निकली हमारी सात और एक कितनी थी हमारी, एक थी तीन, ठीक है। तो सात और तीन निकल, ओके। अब अथवा समझो, अथवा में क्या दिया गया, अथवा में क्या है बच्चों कि यदि रैखिक समीकरण निकाय टू एक्स प्लस में थ्री वाई सेवन है, ध्यान से देखिएगा, रैखिक समीकरण हमारा कितना है, टू एक्स प्लस में three y is equal to seven है, और टू ए एक्स प्लस में ब्रैकेट में ए प्लस बी वाई और अट्ठाईस है, तो इसके अपरिमित रूप से अनेक हल हो सकते हैं। तो ए और बी का आपको मान ज्ञात करना है। यहाँ पे आपका ये जो ए और बी है आपको इसका मान यहाँ पे ज्ञात करना है, ठीक है। तो आ जाइए इसका मान ज्ञात करते हैं। देखिए अपरिमित रूप से अनेक हल के लिए हम क्या करेंगे, हम लगाएंगे फॉर्मूला। तो यहाँ पे आपका दो बटे में टू ए आ जाएगा is equal to three upon में, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, थ्री अपॉन में ए प्लस का बी। तो यहाँ पे हमारा जो है आ, क्या नाम है, सात आ जाएगा, सात बटे सात बटे में अट्ठाईस। तो जब हम हल करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ए मिलेगा हमें चार, ठीक है, और वाई मिलेगा हमें तीन। तो इसी प्रकार से हमारी जो संख्याएं हैं ए और बी कितनी मिलेगी, ए मिलेगी हमें चार, ठीक है, ए is equal to four, और वाई is equal to हमारा आ जाएगा आ, कितना था ये, वाई is equal to three है, ठीक है। तो वाई कितना आ गया हमारा, थ्री आ जाएगा। इस प्रकार से आपको ये सॉल्व कर देना है, ठीक है, बहुत ही आसान था सॉल्व करना, ओके। तो ये आपके दोनों क्वेश्चन हो गए। अब इन्हीं दोनों क्वेश्चन को इंग्लिश मीडियम के बच्चे यहाँ से देखें, ठीक है। तो 26 आपका ये दिया हुआ है, आपको यहाँ पे नंबर फाइंड करना है कि half the difference of two numbers is two, the sum of the greater number and twice the smaller number is thirteen. तो सिंपल सी बात है, देखिए हमें पता है कि uh, बड़ा जो है वो कितना रहेगा, छोटा क्या रहेगा, तो नंबर क्या रहेगा, देखो ये रहेगा आपका एक्स सेवन और वाई थर्ड।
ठीक है, प्रोसेस क्या है, तो ये आपका पूरा प्रोसेस है। सेकंड क्वेश्चन कि if the system of linear equation हमारी ये दी गई है और एक ये दी गई है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, वैल्यू फाइंड करनी है ए और बी की। तो यहाँ पे ए और बी की वैल्यू हम फाइंड करेंगे तो क्या निकलेगी, ए की वैल्यू आपकी निकलेगी चार और बी की निकलेगी तीन। अब कैसे निकलेगी, तो प्रोसेस आप पूरा यहाँ पे देख लो, ये रहा आपका यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, इसको लिखा रहने देते हैं, आप यहाँ पे चलिए। ट्वेंटी सेवन है बच्चों कि संख्याओं अठारह हज़ार एक सौ अस्सी और सात हज़ार पाँच सौ पचहत्तर का अभाज्य गुणनफल विधि के द्वारा एलसीएम ज्ञात कीजिए और इन दो संख्याओं का एचसीएफ भी ज्ञात कीजिए। दो चीजें ज्ञात करनी है, एलसीएम और एचसीएफ। तो आ जाइए दोनों को ज्ञात करते हैं, बहुत आसान तरीका है बच्चों ज्ञात करने का। देखिए अब अठारह सौ, अठारह हजार एक सौ अस्सी जो है, अठारह हजार अठारह, एक सौ अस्सी, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, हम two square three square into five into hundred लिख सकते हैं, है ना। अब इसको गुणनखंड कैसे निकालेंगे, तो इसको हम करेंगे, गुणनखंड था क्या था ये आपका, ठीक है, गुणनखंड विधि के द्वारा एलसीएम निकालना था, ठीक है। तो यहाँ पे इसको निकालेंगे तो three into five square into एक सौ एक आ जाएगा, ओके। अब एलसीएम निकालिए, तो एलसीएम कैसे निकालेंगे, टू स्क्वायर आ गया आपका, थ्री स्क्वायर आ गया, अब पाँच दोनों में एक ही है तो पाँच आ गया और एक सौ एक एक ही है तो ये आ गया। तो एलसीएम दोनों संख्याओं का कितना हो गया, नौ, आ, क्या नाम है, नब्बे हजार नौ सौ। एच सी एफ निकालेंगे तो एच सी एफ में आपका तीन आया है दो बार और पाँच आया दो बार, तो ये हो गया आपका और ये रहा, तो एच सी एफ आपका निकलेगा पंद्रह सौ पंद्रह, ठीक है। तो अठारह सौ की विधि इस प्रकार से पचहत्तर सौ पचहत्तर की ये हो जाएगी, अठारह हज़ार एक सौ अस्सी की ये और पचहत्तर की ये, एलसीएम आपका ऐसे निकल जाएगा और एच सी एफ आपका इतना निकलेगा, ठीक है। चलिए इसी क्वेश्चन को 27 को इंग्लिश में देखिए कि find the LCM the number of अठारह सौ अस्सी एंड पचहत्तर सौ पचहत्तर by prime factorization and also find the HCF of the two numbers. तो क्या से क्या क्या करना है, एलसीएम आपका देख लीजिए निकलेगा नब्बे हज़ार नौ सौ और एचसीएफ निकलेगा आपका पंद्रह सौ पंद्रह। कैसे निकला है सारा प्रोसेस आपका लिखा हुआ है, ओके। चलिए अब जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट लगता है बच्चों, ठीक है। यहाँ पे हमें सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि एक बटे में कॉस थीटा माइनस में cos tan is equal to एक बटे में साइन थीटा माइनस में sine theta is equal to निकलता है एक बटे में टेन थीटा प्लस में कॉस थीटा। तो ये इक्वेशन हमारी एकदम सही है। तो आपको रीजन बताने हैं कि किस तरीके से ये सही है और प्रोसेस आपको यहाँ पे बताने हैं, ठीक है। तो आ जाइए बताते हैं हम भी। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या बोलेंगे, एल एच एस और आर एच एस। तो एल एच एस हमने बताया कि वन माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा बटे में आ गया हमारा कॉस थीटा, इंटू हमने कर दिया वन माइनस में साइन थीटा और बटे में साइन थीटा, तो हमारा क्या निकल के आ गया, Sine square into cos square theta और cos theta into sine theta, ये निकल गया। अब इसको जब हम काटेंगे तो कितना निकलेगा, sine theta into cos theta, तो ये हमारा निकल गया एल एच एस। ओके, तो एक सिद्ध हो गया आपका। दूसरा आर एच एस निकालेंगे, ठीक है, आप एल एच एस या फिर आर एच एस किसी से भी बता सकते हैं। तो यहाँ पे हमने बता दिया वन अपॉन में साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा प्लस में कॉस थीटा अपॉन में साइन थीटा इक्वल टू करेंगे तो ये पूरी कोटेशन हमारी यहाँ वाली उठ के आ जाएगी, उठ के क्या आ जाएगी मतलब सॉल्व होगी, तो ये आ जाएगा बेसिकली, ठीक है, कि साइन थीटा कॉस थीटा हो गया और साइन स्क्वायर हो गया कॉस कॉस स्क्वायर थीटा, इस प्रकार से। तो फिर से सिद्ध हो गया कि sine theta into cos theta इस प्रकार से आपका आ जाएगा। तो एल एच एस और R H S hence proved हो गया आंसर, है ना बच्चों। चलिए अब इसी को आप इंग्लिश मीडियम में यहाँ से देखेंगे 28 को आपको प्रूव करना है, या जो ये जो आपकी कोटेशन दी गई है cos tan sine tan theta, ठीक है, तो सॉल्व करेंगे तो आपका 28 का एल एच एस जो है वो आपका इस प्रकार से लिखे निकलेगा और आर एच एस आपका इस प्रकार से निकलेगा, ठीक है। चलिए अगला है क्वेश्चन नंबर 29, जिसमें आपको एक अथवा भी दे दिया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है बच्चों। पहले ऊपर की बात करते हैं आकृति वाली। इसमें कहा गया है दी गई आकृति में एक चतुर्भुज ए बी सी डी के एक वृत्त बनाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे ये जो वृत्त है, वृत्त में एक वो बनाया गया है, क्या बोलते हैं, चतुर्भुज, ठीक है, एक चतुर्भुज नहीं, चतुर्भुज जो ए बी सी डी है, ठीक है, चतुर्भुज जो ए बी सी डी है इसके अंदर एक वृत्त बनाया गया है जिसमें कोण है 90 डिग्री का। कितना है, 90 डिग्री का आपका ये कोण है। ओके, यदि ए डी सत्रह है, ठीक है, हमारा जो ए डी है यानी कि ये जो एंगल है हमारा ए डी एंगल, ये है हमारा कितना, सत्रह सेंटीमीटर, ठीक है। ए बी है हमारा बीस सेंटीमीटर, तो ये ए बी हमारा एंगल कितना है, ए बी पूरा एंगल क्यों नहीं आएगा बीच में, केवल बी की हम बात कर रहे हैं, तो ए बी पूरा कितना है, ए बी पूरा है आपका बीस सेंटीमीटर, ठीक है। डी एस है आपका थ्री, अब यहाँ पे डी एस कहाँ पे, ये रहा, देखो ये रहा आपका डी एस, तो ये आपका है थ्री सेंटीमीटर। तो अब आपको क्या करना है, इस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करनी है। अरे सर जी इतना कठिन, चलिए लेकिन देखो सॉल्व कराऊंगा ना तो अच्छे समझ में आ जाएगा। अब देखिए सबसे पहले हम क्या बोलेंगे, वृत्त में जो हमें दिया गया है, ठीक है, उसमें हमारा A Q is equal to A R है, है ना। अभी हमने देखा था कि हमारा जो ए क्यू है, ये देखो ए क्यू ये रहा हमारा, और ए क्यू और ए आर ये हमारे इक्वल होंगे, बिल्कुल ठीक है, तो वो लिख दिया हमने। फिर ए डी माइनस में डी आर, यानी कि हमारा जो ये ए डी है, ये ए डी और माइनस में ए आर, तो ए डी माइनस में ए आर आ गया, तो क्या निकलेगा, ए डी माइनस में डी एस, तो ए डी माइनस में डी एस आ जाएगा इस प्रकार से। तो कैसे बोलेंगे, अब ध्यान से देखो, सत्रह माइनस में तीन, ठीक है, सत्रह माइनस में तीन कैसे आया, क्योंकि हमारा जो ए डी है वो कितना था, सत्रह था, और डी एस कितना था, तीन था, तो इसको हमने माइनस कर दिया, ए डी माइनस में तीन कितना हो गया, सत्रह माइनस तीन, तो कितना निकला ये, चौदह सेंटीमीटर, ठीक है।
अब क्यू बी क्यू बी और क्यू बी निकालेंगे तो कैसे बोलेंगे, ए बी माइनस में ए क्यू, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे ए बी कितना है, बीस सेंटीमीटर है, और क्या माइनस करना था हमें, ए क्यू माइनस करना है, ठीक है। तो ए क्यू हमें बेसिकली ए क्यू नहीं दिया गया ना, नहीं दिया गया, ए क्यू ही तो निकालना था, ठीक है। अच्छा ए क्यू निकल गया हमारा चौदह सेंटीमीटर, ठीक है। तो ए बी हमारा बीस है, ए क्यू कितना आ गया हमारा चौदह सेंटीमीटर, तो ये आ गया आपका सी। तो इस प्रकार से ओ पी बी क्यू ये एक वर्ग है, और यहाँ पे आर यानी कि इसकी त्रिज्या है वो क्यू बी की निकलेगी आपकी छः सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये सॉल्व करना था। ओके बच्चों, आई होप बहुत आसानी समझ में आ गया होगा। देखिए पॉइंट टू पॉइंट आंसर की बात की हमने, ज़्यादा कोई इधर उधर नहीं, सीधा पॉइंट टू पॉइंट आंसर की बात। ओके चलिए अब इसी में हमारा दूसरा क्वेश्चन आ जाता है, उसको ध्यान से पढ़िएगा कि दो संकेंद्रित वृत्तों की, एक सेकेंड सर जी पहले इसका इंग्लिश मीडियम में भी दिखा दो ताकि हमें भी समझ में आ जाए, ठीक है। देखो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको नंबर फाइंड, वो क्या क्या बोलते हैं, त्रिज्या फाइंड करनी है, ठीक है। क्या त्रिज्या रहने वाली है इसकी, और ये आपकी कोटेशन दी गई है। तो सॉल्व जब आप करोगे तो यहाँ पे आपको जो क्या नाम है क्यू बी है वो कितना निकलेगा आपका, क्यू बी आर जो है त्रिज्या वो निकलेगी आपकी छः, ठीक है, इस प्रकार से। ओके चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन की, नहीं एट के part 2 की। इसमें कि दो संकेंद्रित वृत्तों की त्रिज्या, एक की है पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या और दूसरे की है तेरह। बड़े वृत्त की वह जीवा जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है लंबाई ज्ञात कीजिए, यानी कि बड़े वृत्त की वह जीवा जो कि छोटे वृत्त को स्पर्श करती है लंबाई ज्ञात कीजिए। तो पहले तो आपको चित्र बनाना आना चाहिए इसका, ठीक है। तो बड़ा वृत्त हमारा ये हो गया और छोटा आपका ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमारा जो ए पी है, ठीक है, ये जो ए पी है वो कितना निकलेगा, A P is equal to root का फाइव स्क्वायर माइनस में थ्री स्क्वायर, ठीक है। अब हमने ये रूट क्यों किया, रूट देखो यहाँ पे दिया गया, हमारी त्रिज्याएं दी गई हैं, तो त्रिज्या को हमने रूट में ले लिया, फाइव स्क्वायर माइनस में थ्री स्क्वायर, तो कितना निकलेगा, ये आ जाएगा आपका टू स्क्वायर, क्योंकि इसको स्क्वायर से माइनस कर देंगे तो दो का स्क्वायर आएगा, दो स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार होता है। अब ए बी निकालेंगे तो ए बी के लिए two A P two A P निकालेंगे। अब पी कितना निकला हमारा चार और टू ये आ गया, तो A P is equal to four यानी कि आठ सेंटीमीटर। तो ए पी आपका आ गया चार, ठीक है, ए पी आ गया आपका चार और ए बी जो है ये आपका आ गया आठ। इस प्रकार से ये प्रूव्ड हो गया, ठीक है। तो ऐसे आपके ये निकल के आ जाएंगे। इसी प्रकार से इंग्लिश मीडियम में आप ये आपका क्वेश्चन है और इसका जो आंसर है बच्चों वो यहाँ पे दिया गया है, ये देखो बहुत ही सिंपल सा आंसर है। ओके चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की। बड़े ध्यान से देखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। एक सेकेंड, थर्टी नहीं ट्वेंटी नाइन सर।
आई थिंक क्वेश्चन शायद मिस्टेक हो रही है क्या कहीं पे? आ, एक सेकेंड। अच्छा ये भी ट्वेंटी नाइन था, ये थर्टी था। अच्छा ये मिस्टेक हो गई। यहाँ पे देखो क्या है, ये बेसिकली आपका जो क्वेश्चन है ये थर्टी वन है और ये आप नहीं यार, फिर से मैं भी मिस्टेक किया जा रहा हूँ क्या यार। देखो ये आपका थर्टी वाला क्वेश्चन है, ठीक है, और ये आपका थर्टी वन वाला है। तो थर्टी क्वेश्चन क्या कहता है बताओ कि द्विघात बहुपद बहुपद है फोर एस का स्क्वायर माइनस में फोर एस प्लस में वन, इसके आपको शून्य ज्ञात करने हैं और शून्यकों और गुणांकों के बीच संबंध भी यहाँ पे आपको समझाना है, ठीक है। तो कोटेशन क्या है, बहुपद क्या हमारा द्विघात फोर एस स्क्वायर माइनस में फोर एस प्लस में वन, इसका शून्य ज्ञात करना है। तो आ जाइए सॉल्व, सॉल्व करेंगे। अब हमें दिया क्या गया है, हमें दिया गया है फोर एस स्क्वायर माइनस में फोर एस प्लस में वन। तो चलो सॉल्व करो। अब फोर एस स्क्वायर को हम ब्रैकेट में लिख सकते हैं टू एस माइनस में वन, और फोर एस को हम लिख सकते हैं टू एस माइनस में वन, है ना। अब इसको लिखेंगे वन अपॉन में टू और वन अपॉन में टू, ये हमारे हो गए शून्यक। अब शून्यकों का योगफल, योगफल निकालेंगे तो वन, वन अपॉन में टू प्लस में वन अपॉन टू, तो ये कितना आ जाएगा आपका, एक निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोलेंगे कि माइनस फोर ब्रैकेट में और फिर फोर, ये क्या आ जाएगा कि एस माइनस गुणांक एस स्क्वायर का गुणांक है। शून्यकों का गुणनफल कितना होगा, तो ये आपके शून्यक दिए गए थे, गुणनफल हो जाएगा एक बटा चार, ठीक है। तो क्या बोलेंगे, अचर पद है और एस स्क्वायर का गुणांक है, इस प्रकार से, ठीक है। तो बहुत आसान था बच्चों, थर्टी वाला क्वेश्चन तो मेरे हिसाब से, है ना। इसी क्वेश्चन को इंग्लिश में देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर थर्टी आपका ये है कि find the zeros of the quadratic polynomial four S square minus four S plus one, ठीक है। तो देख लीजिए आंसर आपको कैसे करना है, ये रहा आपका आंसर दिया गया है, ये सॉल्व करेंगे ये तो सम आ जाएगा, ये आ जाएगा प्रोडक्ट का, ओके। चलिए अब है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्नलिखित बारंबारता बटन यानी कि जो सारणी है इसका जो माध्य है वो है हमारा पच्चीस। माध्य कितना दे दिया गया है, पच्चीस दे दिया गया है। ए का मान ज्ञात कीजिए तथा आंकड़ों का बहुलक भी। तो यहाँ पे देखिए एक तरफ वर्ग अंतराल जीरो से पाँच, इसमें बारंबारता पाँच है, दस से बीस बारंबारता अठारह है, और बीस से तीस बारंबारता पंद्रह है, बीस, तीस से चालीस ये बारंबारता जो है ये हमें ज्ञात करनी है और एक में ये दी गई है, ठीक है। बारंबारता के साथ में आपको इसका बहुलक ये भी ज्ञात करना है, ओके। तो आ जाइए सॉल्व करते हैं बच्चों। देखिए यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले तो हम जो चीज़ हमें दी गई है हम वही लिख देंगे, ओके। तो सी आई यानी कि जो हमें इन्फॉर्मेशन दी गई है, सी आई का मतलब क्या हो गया कि हमारा जो वर्ग अंतराल है ये क्या है। तो वर्ग अंतराल पहला तो हो गया हमारा जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, ये हो गया, ओके।
फिर यहाँ पे अब हमारा जो बारंबारता है वो कितनी दी गई है, तो बारंबारता एक है पाँच, एक है अठारह, पंद्रह, छः और ये ए आ गई। तो योग कितना हो गया, चवालीस प्लस में ए, क्योंकि ए हमें निकालनी है ना, ठीक है। तो यहाँ पे अब एक्स आई कितना निकलेगा हमारा, एक्स आई भी इसका पाँच है और इसका पंद्रह है, इसका आ, मतलब हमने अपने हिसाब से एक्स आई निकाला तो एक का पाँच हो गया, उसका पंद्रह, इसका पच्चीस, इसका पैंतीस और इसका पैंतालीस, ठीक है। एफ आई एक्स आई कितना निकलेगा, इन दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये निकलेगा पच्चीस और ये निकलेगा आपका दो सौ सत्तर और ये होगा तीन सौ पचहत्तर, इसको जो आप प्लस करेंगे और ये पैंतीस ए और ये दो सौ सत्तर, तो टोटल सम कितना निकलेगा एफ आई एक्स आई का, नौ सौ चालीस प्लस में पैंतीस का ए, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करो, सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमें बेसिकली पच्चीस जो है हमारा मिसिंग है, पच्चीस वाला ये देखो यहाँ पे ये रहा, क्या नाम है, पच्चीस नहीं एक सेकेंड, अच्छा यहाँ पे बीच का वर्ग अंतराल उठाया गया, ठीक है। तो एक सेकेंड, हमारा माध्य पच्चीस है, वही तो कहूँ पच्चीस कहाँ से आ गया, पच्चीस जो है ना ये हमारा माध्य दिया गया, तो माध्य दिया गया है। अब हमारा कुल एफ आई एक्स आई कितना है, नाइन फोर्टी है, और कुल योग कितना था हमारा, यहाँ पे देखिए कुल योग कितना था, और पैंतीस का ए था, ठीक है, जो हमें निकालना था, और बाकी का जो कुल योग था आ, क्या नाम है बारंबारता का, चवालीस पॉइंट ए आ गया। अब इसको जब हम पूरा कंप्लीट सॉल्व करेंगे तो कितना निकलेगा, ए इज इक्वल टू सिक्सटीन, ठीक है। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों हमारी, ए की वैल्यू अब निकल के आ गई हमारी सिक्सटीन, ओके। अब बात आती है बहुलक निकालने की, तो बहुलक वर्ग हमारा कितना है, दस से बीस है, कितना है, दस से बीस, तो बहुलक टेन प्लस में एटीन माइनस फाइव, ओके, और टू इंटू एटीन माइनस में फाइव माइनस में फिफ्टीन इंटू टेन, कितना निकलेगा बहुलक, अट्ठारह पॉइंट एक सौ पच्चीस, करेक्ट आपका ये बहुलक निकल के आ जाएगा। ओके बच्चों, तो बहुलक निकल गया आपका, ए का मान भी निकल गया आपका बहुत अच्छे तरीके से, एंड आई होप आपको समझ में आ गया होगा, सारे फॉर्मूला को अच्छे तरीके से आपको समझा दिया मैंने, है ना। इसी प्रकार से इंग्लिश मीडियम में आपको ये दिया गया है, आपका जो मीन है वो आपका ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। आपको वैल्यू फाइंड करनी है ए की, जो कि आपकी कितनी निकलेगी, सोलह निकलेगी, और जो मोड है डेटा का वो निकालना है जो कि आपका अट्ठारह पॉइंट कुछ निकलेगा। अब निकलेगा कैसे, तो पहले तो आपको ये टेबल बना देनी है ऐसे करके, ठीक है। अब माध्य आपका यहाँ पे देखिए, माध्य कर रहा हूँ, जो वैल्यू है वो आपकी एक ही आ गई सोलह। अब मॉडल क्लास हमारी दस से बीस, दस से बीस हो गई, तो बस यहीं पे आप देख लो, यहाँ पे बहुलक की बात आ गई, दस से बीस क्यों, क्योंकि ये ज़्यादा बड़ा नंबर है यहाँ पे, ओके। तो कितना हो गया आपका अठारह पॉइंट एक सौ पच्चीस। ओके बच्चों, चलिए अब यहाँ पे चलते हैं सेक्शन डी की तरफ, इसको अब हम हटा देते हैं, ठीक है। और कितना टाइम हो गया है, चलिए तेईस मिनट हो चुके हैं हमें, और अच्छे से काफ़ी अच्छे से तैयारी चल रही है हमारी, फटाफट से इसको भी एंड करते हैं।
चलिए अब आ गया बच्चों खंड घ, इसमें है आपके पांच पांच नंबर के क्वेश्चन, बड़े ध्यान से समझना बच्चों, सेक्शन डी है आपका। ओके, तो क्वेश्चन थर्टी टू क्या कहता है बच्चों, एक ट्रेन एक समान गति से 360 किलोमीटर की यात्रा तय करती है, यानी कि एक ट्रेन है कई घंटों तक चलती है, वो एक समान गति से 360 किलोमीटर की यात्रा तय करती है। यदि गति 5 किलोमीटर घंटा अधिक होती तो उसे यात्रा एक घंटा में, उसे यात्रा करने में एक घंटा कम लगता, ट्रेन की गति ज्ञात कीजिए। अरे भाई साहब देखो ये जैसा क्वेश्चन है ना, सेम टू सेम क्वेश्चन आपके बोर्ड में रिपीट हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि देखिए नंबरिंग जो है वो अलग हो सकती है, घंटा अलग हो सकता है, लेकिन ऐसा क्वेश्चन हर बार आता है, चाहे बेसिक हो चाहे स्टैंडर्ड हो, दोनों के लिए। ठीक है, क्वेश्चन को बड़े ध्यान से देखो। देखिए एक ट्रेन है जो कि किसी भी एक समान गति से चलती है और समान गति से जब वो चलती है तो 360 किलोमीटर की यात्रा तय कर लेती है। ठीक है, और यदि गति जो है वो 5 किलोमीटर प्रति घंटा है, प्रति घंटा अधिक हो जाए, 5 किलोमीटर प्रति घंटे अधिक हो जाए, तो उसे यात्रा में एक घंटा कम लगता है पूरे 360 किलोमीटर में। तो अब आपको यहाँ पे ट्रेन की गति निकालनी है, तो आ जाइए निकालते हैं ट्रेन की गति। देखो माना ट्रेन की गति हमारी कितनी है, एक्स है, ये हमने निकाली एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है। अब देखो प्रश्न के अनुसार यहाँ पे हमें जो अभी दिया गया है, जो टोटल हमारा आ, क्या नाम है पीरियड है वो कितना है, 360 किलोमीटर, तो एक्स आ गया। अब माइनस में 360 बटे में एक्स प्लस फाइव में प्लस में फाइव क्यों आया, क्योंकि हमारी ये हमें आ, मतलब बढ़ा दी गई है, तो इक्वल टू हमने माना है इसको वन। ठीक है, इक्वेशन को सॉल्व कीजिए तो एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स माइनस में आ जाएगा आपका 1800, तो ये कितना निकलेगा जीरो। ठीक है, अब इसको थोड़ा और तोड़ो तो x प्लस में 45 ये हो गया आपका ब्रैकेट में, x माइनस में 40 ये हो गया आपका जीरो। तो इस प्रकार से x is equal to minus forty five और x, x बराबर में आ जाएगा आपका 40, यानी कि या तो माइनस फोर्टी फाइव या तो 40 आएगा। देखिए गति हमेशा जो है वो धनात्मक निकलती है, इसीलिए ट्रेन की गति जो है वो कितनी हो जाएगी, 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हो जाएगी। ठीक है, कितनी, 40 किलोमीटर प्रति घंटे से, अगर वो 5 किलोमीटर प्रति घंटा और तेजी से चलती है तो। ओके, तो ट्रेन की गति कितनी आ गई, 40 किलोमीटर पर आवर। ओके, ये आ गई आपकी ट्रेन की गति। अब दूसरा क्वेश्चन देखो, एक मोटर बोट जिसकी शांत जल में गति 18 किलोमीटर प्रति घंटा। देखो एक मोटर बोट है, शिप जैसी छोटी सी, वो जल में है, शांत जल में उसकी गति है 18 किलोमीटर प्रति घंटा। धारा के प्रतिकूल 24 किलोमीटर जाने में धारा के अनुकूल उसी स्थान पर लौटने में एक घंटा अधिक लगा देती है। धारा की गति क्या ज्ञात कीजिए, यानी कि नॉर्मली पानी में वो जब चलती है तो 18 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है, लेकिन जब वो धारा के प्रतिकूल चलती है तो 24 किलोमीटर जाने में धारा के अनुकूल उसी स्थान पर लौटने में उसे एक घंटा अधिक लग जाता है। गया होता है मान लेते हैं कि 18 घंटे में, ठीक है, आता है वापस 19 घंटे में। तो अब आपको यहाँ पे गति जो है वो निकालनी है इसकी, मोटर की गति, मोटर बोट की। आ जाइए गति निकालते हैं। तो सेम फॉर्मेट फिर से यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे।
तो माना धारा की गति एक्स प्रति घंटा है। प्रश्न के अनुसार हमारी जो हम टाइमिंग ले ली हमने यहाँ पे, ठीक है, चौबीस, और जो हमें दिया गया अठारह माइनस में एक्स, तो चौबीस फिर अठारह प्लस में एक्स, तो ये हो गया हमारा वन। अब एक्स स्क्वायर प्लस में फोर्टी एट एक्स माइनस में थर्टी फोर आ जाएगा आपका थ्री ट्वेंटी फोर, तो ये कितना होगा हमारा ज़ीरो, ठीक है। एक्स प्लस में ये फोर्टी एट को हम क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस में फोर्टी फाइव, सॉरी फिफ्टी फोर है, एक्स प्लस में फिफ्टी फोर है और एक्स माइनस में सिक्स है। तो एक्स जो है या तो आपका ये माइनस फोर निकलेगा या तो ये आपका सिक्स निकलेगा। अब गति हमेशा धनात्मक होती है, तो अब धारा की गति छः किलोमीटर प्रति घंटा हो गई, ठीक है। अब धारा की गति कितनी हो गई, अब ये हो गई है सिक्स किलोमीटर पर आवर, ओके, इस प्रकार से। अब यही दोनों क्वेश्चन आप इंग्लिश मीडियम में यहाँ से देख लीजिए कि a train travels 360 kilometre at the uniform, uniform speed. If the speed had been 5 kilometre or more it would be have taken 1 hour less for the journey, same journey. Find the speed of train. तो क्या निकलेगी स्पीड आपको मैंने बता दी है। तो यहाँ पे आप ये फॉर्मूला लगाएंगे आपका ए टी क्यू वाला इस प्रकार से, और आंसर जब लिखेंगे तो आपका आंसर जो है वैसे निकलेगा माइनस फोर्टी फाइव और फोर्टी। अब भाई स्पीड हमेशा पॉजिटिव में होती है तो ये आपका फोर्टी किलोमीटर पर आवर आ जाएगा, ओके। अब सेकंड क्वेश्चन क्या था हमारा, सेकंड में हमें स्पीड निकालनी है मोटर बोट की। देखिए अब motor boat whose speed is 18 kilometre per hour in still water take it, uh, it, uh, in still water take 1 hour more to go 24 kilometre upstream than to return the downstream to the same spot. Find the speed of the stream. तो क्या है स्पीड उसकी, उसकी स्पीड निकल के आएगी बच्चों आपकी 6 किलोमीटर। अब कैसे आती है, तो ये रहा आपका पूरा कॉन्सेप्ट, यहाँ से पढ़ लीजिए अच्छे तरीके से, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर 33। ऐसा क्वेश्चन भी पेपर में कई बार आता है बच्चों, कई बार आता है ये पेपर में, ठीक है। देखो क्या है कि लकड़ी के एक ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्धगोला, अ, खोदकर निकालते हुए एक वस्तु बनाई गई है। देखिए लकड़ी का एक ठोस बेलन है, प्रत्येक सिरे से ये गोला हटा दिया गया है, ठीक है, गोला निकाल दिया गया जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। यदि बेलन 10 सेंटीमीटर है और उसके आधार की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर है तो इस वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि गोले लगे होने के बावजूद इसका कितना संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकलता है वो आपको बताना है। यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर और आधार आपका 35 सेंटीमीटर हो, ठीक है, आधार की त्रिज्या जो है वो पैंतीस और तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हो। तो आ जाइए निकालते हैं, सॉल्व करेंगे। देखो हमें क्या करना है, हमें संपूर्ण वर्ग का क्षेत्रफल वो लगा देना फॉर्मूला। तो बाईस बटे में सात is equal to three point five का square is equal to ten, plus में कर दिया हमने two is equal to plus में, uh, two is equal to two and, uh, two.
एक सेकेंड, टू इज इक्वल, नहीं नहीं, देखिए बाईस बटे में सत्ताईस into three point five square and into ten हो गया, फिर प्लस में हमने कर दिया टू इंटू टू इंटू और बाईस बटे में सात इंटू थ्री थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर। अब इसको आप पूरा जब सॉल्व करोगे तो आपका आंसर निकलेगा पाँच सौ उनतालीस वर्ग सेंटीमीटर। तो यहाँ पे क्या निकल गया हमारा ये संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल पाँच सौ कितना था, पाँच सौ उनतालीस वर्ग सेंटीमीटर। कितना हो गया, पाँच सौ उनतालीस वर्ग सेंटीमीटर, ये निकल गया आपका आंसर। ठीक है, अब इसी प्रकार से इस क्वेश्चन को आप इंग्लिश में देखिए कि a wooden article was made by scooping out of a hemisphere from each end of a solid cylinder as shown in the figure. If the height of the cylinder is 10 centimeter and its base is of radius 3.5 centimeter, find the total surface area of the article. ठीक है, तो क्या रहेगा टोटल सरफेस एरिया, तो आंसर निकलेगा आपका 539 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, इस प्रकार से। चलिए आगे देखते हैं। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 34 की। ये आपका वो चित्र था। अब क्वेश्चन नंबर 34 काफ़ी डिफिकल्ट होने वाला है, बड़े ध्यान से देखना बच्चों, क्योंकि इसमें संख्याएं दे दी गई हैं, इसीलिए। क्वेश्चन है बच्चों, निम्नलिखित आंकड़ों का माध्य 50 है। ठीक है, 25, 20, 15, 8, 10, इनके बीच का माध्य कितना है, माध्य है आपका 50। ठीक है, अब यहाँ पे आपको P दिया गया है और Q दिया गया है, आपको इन दोनों के ही मान ज्ञात करने हैं और सभी बारंबारताओं का योग कितना है, 90 है। यानी कि देखिए योग दे दिया है हमें, ओके। अब इसमें से हमें PQ का मान ज्ञात करना है कि P पे क्या आना चाहिए था और उस पे क्या आना चाहिए था, और साथ ही आपको बहुलक निकालना है। तो जब आप मान निकाल लोगे P और Q का, तो आप देखना बहुलक क्या होगा, बहुलक आपको ज्ञात कर लेना है। ठीक है, तो आ जाइए पहले बनाएंगे बारंबारता सारणी। ठीक है, तो प्राप्त अंक हमारे कहाँ से कहाँ तक थे, 20 से 30 में छात्रों की संख्या P है हमारी, यानी कि FI की बात करते हैं। प्राप्त अंक 30 से 40 में 15 बच्चे हैं, प्राप्त अंक 40 से 50 में 25 बच्चे हैं, ठीक है, और प्राप्त अंक 50 से 60 में 20 बच्चे हैं, और 60 से 70 क्यू का मान हमें ज्ञात करना है, और 70 से 80 में 8 बच्चे हैं, और 80 से 90 हमारे 100 बच्चे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे सी एफ कितना निकलेगा, तो सी और एफ को जोड़ दिया हमने, क्या हो गया, पी हो गया, पी इज पी प्लस में 15 हो गया, पी प्लस में 40 हो गया, पी प्लस में 60, फिर पी क्यू प्लस में 60 और पी क्यू प्लस में 68, पी क्यू प्लस में 78, ये हमने बना दी। अब माध्यिक वर्ग कौन सा है इसमें, माध्यिक वर्ग है बच्चों हमारा 50 और 60, तो माध्यिक वर्ग हमारा ये आ गया। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे लिखा लेते हैं अपना आंसर। तो सबसे पहले हमने क्या किया, 50 Is equal to fifty plus में हमारा जो टोटल हमारा क्या था ये, क्या बोलते हैं, नाइन्टी क्या था ये, अब बारंबारताओं का योग, टोटल योग कितना है, नाइन्टी बटे में टू आ गया हमारा, तो माइनस में पी प्लस में फोर्टी हो गया और बटे में ये हो गया हमारा ट्वेंटी, ठीक है। अब ट्वेंटी क्यों है, क्योंकि हमारा ये जो माध्यिक वर्ग है ना उसकी ये बारंबारता है, ओके ट्वेंटी, तो इंटू में कर दिया हमने यहाँ पे टेन, ओके। आप देखिए पी is equal to कितना निकलेगा हमारा मान, पी निकलेगा हमारा यहाँ पे five, okay. P is equal to P plus में क्यू प्लस में सेवेंटी एट कितना है हमारा, नाइन्टी निकला है, ठीक है। तो P plus में Q plus में सेवेंटी एट कितना निकलेगा, नाइन्टी आ गया, क्योंकि P हमारा फाइव था ना, तो ये Q कितना है वो हमें निकालना है, तो इसके लिए हमारा ये हो गया, ठीक है ना। देखो ध्यान से देख लो एक बार फिर से, अगर आपको समझ में नहीं आया तो। ये हमारी जो इक्वेशन है इसको जब हमने सॉल्व किया तो हमारा ये जो P दिया गया है ना, P का मान हमारा निकल गया फाइव, ठीक है। तो अब हमें P प्लस में Q निकालना है, तो P प्लस में Q प्लस में सेवेंटी एट कर दिया, ये आएगा हमारा टोटल नाइन्टी। बारंबारता कितनी है, नाइन्टी है हमारी। तो अब हमें P का मान मिल गया, तो P प्लस में सेवेंटी एट जो हमें दिया गया है टोटल अभी का बारंबारता वो कितना था सेवेंटी एट, तो टोटल कितना है नाइन्टी एट है। अब इसमें से सेवेंटी एट और फाइव को आप प्लस कर दो तो कितना हो गया एटी थ्री हो गया। अब एटी थ्री में आप कितना जोड़ोगे Q का मान निकल जाएगा, तो सात निकलेगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या बोलेंगे कि P का मान हमारा निकला है फाइव और Q का मान निकला है हमारा सात, ठीक है, इस प्रकार से। अब ध्यान से देखो आगे, बहुलक वर्ग कितना है, बहुलक है हमारा चालीस से पचास। कैसे है बहुलक वर्ग, क्योंकि सबसे बड़ी संख्या इसी वर्ग में है, देखो चालीस से पचास इसी में है, ओके। अब बहुलक निकालने के लिए क्या करेंगे, बहुलक निकालने के लिए सबसे पहली जो संख्या है और जो बड़ी है उसको दो पार्ट में तोड़ दिया हम, नहीं मतलब जो हमारा बारंबारता है उसको लिखा है हमने पच्चीस माइनस में पंद्रह, ठीक है, और two into twenty five minus में पंद्रह माइनस में बीस, ये आ गया आपके यहाँ पे। और इस प्रकार से छब्बीस छियालीस बट छियालीस बटे में आ, क्या नाम है, छियालीस टू अपॉन में थ्री, ये आपका यहाँ पे आ जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। ये हो गया आपका बहुलक। ओके बच्चों, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा बढ़िया तरीके से। देखिए काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन था, लेकिन अगर आपने ध्यान से समझा होगा तो आपको समझ में भी आया होगा। ओके, अब पहले इसी क्वेश्चन का इंग्लिश वर्जन देखेंगे, फिर आगे देखेंगे। दिया गया the median of the following data is 50, माध्य है 50, वैल्यू फाइंड करनी है पी की और क्यू की। पी की वैल्यू आपकी 5 निकलेगी, क्यू की वैल्यू आपकी जो है वो 7 निकलेगी। अब ये कैसे निकलेगी तो वो आपको देखनी है। ये बारंबारता योग टोटल आपका जो है वो 90 है। बहुलक आपको निकालना है तो बहुलक कितना निकलेगा आपका, बहुलक आपका देखेंगे 40 से 50 का ये वर्ग अंतराल है और ये आपके स्टूडेंट्स हो जाएंगे, ठीक है। तो बस इसी को सॉल्व कर देना है हमें। टोटल हमारा जो आ, क्या नाम है सम है वो कितना है, टोटल है 90। ओके, चलिए तो इसको सॉल्व करते हैं। आ जाइए यहाँ पे, देखिए मार्क्स ऑफ ऑब्टेन्ड, इसका जो वर्ग अंतराल है वो ये रहा हमारा, ठीक है। फिर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या है, हर एक वर्ग अंतराल के वो लिख दिए, और सी एफ हमारा क्या निकलेगा वो हमने लिख दिया, ठीक है। मीडियन हमारी कितनी है, 50 से 40 है, 50 वाली से 50 से 60 है माध्य हमारा। तो यहाँ पे 50 को हमने ले लिया और इसको इक्वेशन, इक्वेशन को सॉल्व किया तो पी का मान कितना आ गया, 5 आ गया। तो पी अब हमारा कितना निकल के आ गया, 5 आ गया, ठीक है। अब पी जब निकल गया है तो क्यू तो आसानी से निकल जाएगा, पी प्लस में क्यू प्लस में 78, ये हमारा टोटल बारंबारता थी ना वो वाली, तो और टोटल कितना है 98 है, तो पी में मिल गया है 5, ये क्यू है हमारा, और 78 पूरा 90 है, तो क्यू अब हमारा 7 हो गया। अब मॉडल क्लास क्या है, तो 40 से 50 है, 40 ये हो जाएगा आपका, पूरा सॉल्व करेंगे तो 46 दो बटे में तीन आ गया आंसर, ओके। इस प्रकार से अब आप चाहो तो इसे समझ लो वीडियो को पॉज करके। सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं बच्चों। सेकंड में बच्चों के एक छात्र ने ये नोट किया कि एक सड़क पर एक स्थान से गुजरने वाली कारों की संख्या प्रत्येक 3 मिनट की 100 अवधियों में कितनी है और इसे नीचे दी गई तालिका में संरक्षित किया गया है। निम्नलिखित आंकड़ों का माध्य और माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो देखिए कारों की संख्या कितनी है, 0 से 10 में बारंबारता है कि 7, ठीक है। 10 से 20 में आती है 14 बार, अवधियां 14 बार की है। 20 से 30 कारों की संख्या 13, 30 से 40 12, ये हमारी बारंबारता दी गई है, कारों की संख्या और बारंबारता है। ये कारों की संख्या हो गई, ये कितनी बार आई है ये हो गई। अब आंकड़ों का क्या क्या माध्य है और क्या इनका माध्यिका है, दोनों चीज़ें बतानी है। तो आ जाइए सॉल्व करते हैं। देखिए कारों की संख्या ध्यान से देख लीजिएगा, कारों की संख्या सबसे पहले तो है 0, इसमें क्या बोलते हैं, ये हमारी जो है क्रम संख्या हो गई कि कितनी कारों की संख्या है। अब इसके बाद में यहाँ पे हमने लिख दिया है योग। अब एफ आई कितना है, बारंबारता कितनी है, तो इसकी 7 थी, इसकी 14, इसकी 13, इसकी 12, इसकी ये, इसकी ये, इसकी ये, इसकी ये, इसकी ये, टोटल योग है हमारा 100। तो एक्स आई अब कितना निकलेगा, एक्स आई यानी कि बीच का मान इसका कितना है, इसका 5 है, इसका 15, इसका 25 और इसका 35, फिर इसका 45 है, ये 55 है, ये 75 है, ये 85 होगा यहाँ पे, एक सेकेंड, ये 65 है बेसिकली, ये आपका 65 होगा और ये आपका 75 है, ठीक है। अब यू आई निकालेंगे तो पहले का माइनस तीन होगा क्योंकि 10 बार आना था लेकिन आया नहीं तो माइनस तीन हो गया, 14 होगा तो माइनस दो, फिर इसका माइनस वन, इसका जीरो, इसका वन, इसका टू, इसका थ्री, इसका फोर निकलेगा। ये क्यों है, क्योंकि हमने इस ये जो टेबल्स है ना उसको लिया है। एफ आई यू आई कितनी निकल, आ, कितना निकलेगा, तो मल्टीप्लाई करते चलो एफ आई का यू आई से, है ना, तो माइनस ट्वेंटी वन, चौदह का दो से करेंगे minus twenty eight, minus three, अब बारह को जीरो से करेंगे तो जीरो ही आएगा, फिर twenty, twenty two, forty five, thirty two, total योग कितना हो गया हमारा 57। अब सी एफ कितना निकलेगा, तो सी एफ हमारा था 7, ये फिर इक्कीस, फिर चौंतीस, छियालीस, छियासठ, बहत्तर, बानवे और पूरा सौ, इस प्रकार से। अब सॉल्व करो, माध्य कितना है हमारा, बीच का योग। अब ये देखिए पैंतीस से क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि ये जो माध्य है ना हमारा, ये उसको दर्शाता है। अब माध्य निकालने के लिए पैंतीस प्लस में हमारा कितना है, फिफ्टी सेवन अपॉन में हंड्रेड, कितना फिफ्टी सेवन में अपॉन में हंड्रेड इंटू हंड्रेड कितना निकलेगा ये हमारा forty plus seven, forty point seven, तो माध्य कितना आ गया, फोर्टी पॉइंट सेवन आ गया। ओके, अब माध्यिक वर्ग कौन सा है हमारा, तो चालीस से पचास है, तो माध्यिका निकालने के लिए क्या करेंगे, चालीस प्लस में इस प्रकार से ये कोटेशन लिखेंगे और इंटू कर देंगे टेन। अब जो आंसर निकलेगा आपका वो हो जाएगा आपका माध्यिक। ओके, ये चीज़ थी आपकी। तो समझ गए बच्चों बढ़िया तरीके से क्या आंसर था और कैसे करना था आपको। अब इसी का इंग्लिश वर्जन देखो बच्चों, ये रहा आपका नंबर ऑफ कार्ड्स हैं, फ्रीक्वेंसी है, इसमें आपको क्या क्या फाइंड करना है, मीन एंड मीडियन, ये दोनों ही फाइंड करने हैं। ओके, तो देख लेते हैं एक बार मीन एंड मीडियन को कैसे फाइंड करेंगे आप यहाँ पे। ये रहा देखो मीन, मीडियन क्लास और मीडियन क्या निकलेगा वो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। ओके बच्चों, आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए अब एक आखिरी क्वेश्चन है पाँच नंबर का, फिर आगे हम सेक्शन डी की बात करेंगे। टोटल हमारा टाइम कितना हो गया, वाओ फोर्टी मिनट्स हो चुके हैं, बहुत बढ़िया। चलिए, यदि किसी त्रिभुज एक भुजा के समानांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेदन करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो सिद्ध कीजिए कि अन्य दो भुजाएँ एक ही अनुपात में विभाजित होगी। देखिए बच्चों, यहाँ पे सिद्ध करने के लिए आपकी जो परिमेय संख्या है ना, आप उसको पढ़िए। बस आ, मैं यहाँ पे ये बता देता हूँ, आपको सही आकृति बनानी है, सिद्ध करना है, रचना और प्रमाण ये करने होंगे, ठीक है, ये चीज़ें हैं। ओके, तो आप सॉल्व कीजिएगा, आपको जो दिया गया है, आपकी जो परिमेय होती है ना उसमें ये दिया गया है, आप वहाँ से पढ़ लेना इसको, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे अगले सेक्शन की, जो कि रहेगा हमारा सेक्शन नंबर ए। हर एक का मैं सेक्शन ए निकाल लेता हूँ, आंसर का भी और इसका भी, ताकि फिर ज़्यादा दिक्कत ना हो, एक ही बार मैं आपको समझा सकूँ। सेक्शन ए, चलिए ये रहा देखो, ए आ गया हमारा। अब तीन क्वेश्चन है, छत्तीस सैंतीस अड़तीस हमारे चार चार नंबर के, ठीक है, देख लीजिए चार चार नंबर के। अब छत्तीस में है बच्चों कि मैन पावर की, ठीक है, मैन पावर की कम लागत और उच्च गुणवत्ता वाले उत्पादन में योगदान देने वाली मजबूत तकनीकी और इंजीनियरिंग क्षमताओं के कारण भारत प्रतिस्पर्धी विनिर्माण स्थान है। बिल्कुल ठीक है। एक फैक्ट्री में टीवी सेट का उत्पादन हर साल एक निश्चित संख्या के समान रूप से बढ़ता है। इसने छठवें साल में सोलह हजार सेट और नौवें साल में बाईस हजार छह सौ सेट बनाए हैं। अब देखिए क्वेश्चन, तो क्वेश्चन क्या है, इस वर्ष में उत्पादन उनतीस हजार दो सौ सेट है, ठीक है। तो क्या निकालना है आपको, इस वर्ष में जो उत्पादन रहेगा, ठीक है, छठवें में सोलह सोलह हजार था, नौवें में बाईस हजार छः सौ हुआ, तो अगले किस वर्ष में उनतीस हजार दो सौ सेट उत्पादन होगा। आठवें वर्ष के उत्पादन को ज्ञात कीजिए, तो यानी कि नौवें से पहले, ठीक है ना, नौवें से पहले आठवें में कितना था और बाईस सौ जो उनतीस सौ दो सौ है ये कब होगा। तो आ जाइए निकालते हैं। देखिए A six is equal to A five plus में फाइव डी, तो सोलह हज़ार प्लस में ए नाइन, ठीक है, ये हमारा टाइम पीरियड है ए सिक्स और ये ए नाइन, ये हमारा टाइम पीरियड जो दिया गया है, ए प्लस में एट डी, तो ये कितना हो गया हमारा बाईस हज़ार छः सौ। तो ए कितना निकलेगा हमारा पाँच हज़ार और डी निकलेगा हमारा दो हज़ार दो सौ, ठीक है। तो पहले के लिए क्या बोलेंगे कि उनतीस हज़ार दो सौ मतलब पचास हज़ार plus N minus one into hundred, तो एन कितना निकल गया, एन निकल गया हमारा बारह, तो दूसरे के लिए हो जाएगा, मतलब कि ये जो हमारा टाइम पीरियड है कि उनतीस सौ दो सौ सेट किसमें होंगे, उनतीस हज़ार दो सौ, तो ये होंगे हमारे ट्वेल्थ में, ठीक है। और उसके बाद कि ए एट के लिए पाँच हज़ार प्लस में सात is equal to दो हज़ार दो सौ, कितना हो गया बीस हज़ार चार सौ। तो आठवें वर्ष में कितना होगा, तो आठवें साल में होगा बीस हज़ार चार सौ, ठीक है, कितना हो गया बीस हज़ार चार सौ। एक अथवा दे दिया गया बच्चों आपका कि पहले तीन वर्षों के दौरान उत्पाद ज्ञात कीजिए, सातवें और चौथे वर्ष के दौरान उत्पादन का अंतर ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो देख सकते हैं आपका यहाँ पे सारी चीज़ें दी गई, आप चाहो तो इसे पढ़ लेना। हम सीधे अगले क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले इंग्लिश मीडियम के यहाँ से देख लो, ये आपकी केस स्टडी है और ये आपके क्वेश्चन है दोनों के दोनों, जिसे हमें सॉल्व करना है। इन विच यदि प्रोडक्शन इज उनतीस सौ उनतीस सौ दो सौ, तो ये होगी आपकी ट्वेल्थ में, और जो एटीन्थ है, एटीन्थ ईयर में ये होगा आपका बीस हज़ार चार सौ। अब कैसे कैसे है, कैसे सॉल्व करना है, तो ये रहा आपका कंप्लीट आंसर, ओके, ठीक है। अब इसी का अगला क्वेश्चन देखते हैं। अध्ययन दो है हमारा, इसमें रेडियो वगैरह की बातें की गई हैं। सीधा हम क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे लिए क्वेश्चन ज़्यादा जरूरी है, उसको पढ़ नहीं भी पढ़ेंगे तो भी चल जाएगा। तो यहाँ पे देखो, बिंदु ओ से बी के शिखर तक लगी तार की लंबाई ज्ञात कीजिए, यानी कि देखिए बिंदु ये हमारा ओ है और ये हमारा बी है, तो ये जो शिखर है, इस शिखर की आपको लंबाई ज्ञात करनी है कितनी है। आधा दे दिया गया है छत्तीस सेंटीमीटर है, और कोण भी हमें दे दिया गया है पैंतालीस है, ओके। तो अब हमें बस देखना ये है कि क्या बोलते हैं, ये जो है वो कितना रहेगा, और ए बी की दूरी ज्ञात कीजिए, यानी कि ये जो ए बी है ना ये, तो हमें क्या करना है, हम क्या करेंगे, हम ये पूरा निकालेंगे, पूरे में से हम फिर पहले पी बी को निकाल लेंगे और फिर ए बी मतलब पी बी को माइनस करेंगे तो निकल आएगा ए बी आराम से, है ना। तो आ जाइए निकालते हैं। देखिए बी ओ जो है ये हमारा निकलेगा चौबीस रूट तीन सेंटीमीटर, ठीक है, सैंतीस का जो हमारा ये वाला है, आ, एक सेकेंड, ये जो बी ओ है हमारा ये कितना निकलेगा, बी ओ बी के शिखर तक लगी लंबाई की ज्ञात कीजिए, ठीक है, बी ओ ये निकलेगा रूट चौबीस, मतलब चौबीस रूट तीन सेंटीमीटर, और बी पी कितना निकलेगा तो बारह root three centimetre, A P is equal to thirty six centimetre, ठीक है। अब इसी में बी में ही अथवा था कि त्रिभुज ओ पी बी इसका क्षेत्रफल निकालो, तो ओ पी बी का क्षेत्रफल कितना निकलेगा, ए बी Is equal to A P minus B P, तो छत्तीस माइनस में बारह रूट बारह रूट थ्री सेंटीमीटर। ओके, अब तीसरा था कि टावर के पात के खंड को ऊंचाई ज्ञात कीजिए, तो क्या होगी इसकी ऊंचाई, A P equal to thirty six, यानी कि पूरी जो है ए पी ये थर्टी सिक्स हो गई आपकी, ठीक है। अब इसी का इंग्लिश वर्जन देख लीजिए यहाँ पे, ये स्टडी सेकंड है, आप इसे चाहो तो पढ़ लो, ज़्यादा ज़रूरी भी नहीं है, बस हमारे जो इंपॉर्टेंट है उस पर ध्यान देंगे, ठीक है। तो ये आपकी है, आप यहाँ से पढ़ सकते हो, ये दिया गया है ईजिली बच्चों। ओके, यहाँ से रीड आउट कर लीजिए। और रही बात इसके आंसर की, तो आंसर आपका यहाँ पे ये रहेगा तीनों के तीनों क्वेश्चन का। ओके, ये तीनों क्वेश्चन है और ये तीनों क्वेश्चन का आंसर है। चलिए एक आखिरी क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं बच्चों। ग्राफ दिया गया, ये हमें पढ़ना जरूरी है। देखिए क्या दिया गया कि जगदीश के पास एक खेत है जो एक समकोण त्रिभुज ए क्यू सी के आकार का है। वह खेत के अंदर वर्गाकार पी क्यू आर एस के रूप में गेहूं उगाने के लिए और शेष जगह सब्जियां उगाने के लिए, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है, छोड़ना चाहता है। खेत में ओ के रूप में चिन्हित एक खंबा है, ठीक है। तो अब आपको ये सूचना दी गई है, इसके आधार पे आपको यहाँ पे ज्ञात करना है क्या क्या ज्ञात करना है। सबसे पहले ओ को मूल बिंदु मानकर P और Q के निर्देशांक minus two hundred and zero, two hundred and zero, P Q R S एक वर्ग के होने के कारण आर एस के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो पहले आप देखिए पी क्यू कहाँ दिया हुआ है, तो आपका यहाँ पे थोड़ा सा जब आप जूम करेंगे, देखिए यूट्यूब में फंक्शन होता है कि आप टेक्स्ट तक जूम कर सकते हैं, तो कर लीजिए। यहाँ पे देखिए हमें क्या दिया गया है, सबसे पहले हमें जो पी क्यू है वो दिया गया है माइनस दो सौ जीरो और दो जीरो, ठीक है। तो पी क्यू हमारा कहाँ है, ये देखो ये रहा, ये रहा हमारा पी क्यू, ठीक है। ये पी क्यू है हमारा दो सौ और माइनस में दो सौ जीरो। अब उसके बाद में यहाँ पे हमें पी क्यू आर एस एक वर्ग होने के कारण तो आर एस का निर्देशांक, यानी कि देखिए पी क्यू आर एस, तो ये जो है ना आपका एस आर यानी कि आर एस, आपको इसका मान निकालना है। तो इसका क्या मान रहेगा, तो देख लेते हैं क्या मान होगा इसका। देखिए आर जो है वो हमारा 200 और 400 निकल आएगा और एस हमारा माइनस दो सौ और 400 निकलेगा। कितना, आर 200 और 400 निकल गया और एस हमारा माइनस दो सौ और चार सौ निकल जाएगा, ठीक है। अब दूसरा क्या है बच्चों कि वर्ग पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल क्या होगा, तो क्षेत्रफल तो बहुत आसान है, पी क्यू इक्वल टू चार हज़ार चार सौ इकाई, तो क्षेत्रफल हमारा पी क्यू आर एस का कितना होगा, सोलह हजार वर्ग इकाई। कितना, सोलह हजार, एक सेकेंड, सोलह हजार नहीं, एक लाख साठ हजार, वही तो कहूँ ये कम कैसे हो रहा है, एक लाख साठ हजार ये वर्ग की इकाई निकल जाएगी। ओके, फिर यहाँ पे क्या था कि पी आर की लंबाई क्या है, तो पी आर की लंबाई देखेंगे तो पी क्यू है चार सौ इकाई, तो पी आर कितना हो जाएगा, पी आर कितना हो गया चार सौ रूट दो, ठीक है, इस प्रकार से। अब इसी का यहाँ पे देख लेते हैं बच्चों, यदि बिंदु एस रेखाखंड सी को अनुपात के अनुपात एक में विभाजित करता है तो के का मान क्या होगा यदि बिंदु ए के निर्देशांक 200 और 800 हैं। तो देख लेते हैं कैसे निकालेंगे। तो ये रहा बच्चों, सी निकालने के लिए हमारा क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स हंड्रेड ज़ीरो, और ए कितना होगा दो हज़ार, मतलब दो सौ से आठ हज़ार दिया गया है, दो सौ से आठ हज़ार, तो फोर हंड्रेड जो कि सी दिया हुआ है, ज़ीरो इंटू वन प्लस में एट हंड्रेड प्लस के, के प्लस में वन, तो के का मान आपका एक निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कितना निकलेगा, एक निकल आएगा, मतलब सिद्ध कर दिया बेसिकली हमने। ओके, अब इन्हीं क्वेश्चन को आप इंग्लिश मीडियम में देखिए, ये आपकी केस स्टडी थर्ड है और इसके क्वेश्चन के आंसर आपको कैसे करने हैं, ये आपके क्वेश्चन हैं। और इस क्वेश्चन की रही बात आंसर की, तो आंसर आपका यहाँ पे ये आ जाता है थर्टी एट का। ओके, अब आप यहाँ से पढ़ सकते हो, बहुत आसान तरीके से सारी चीज़ें दे दी गई हैं। ओके बच्चों,
ओके, तो इस तरीके से बच्चों आज की हमारी ये वीडियो यहाँ पे हो जाती है कंप्लीट। आशा करता हूँ बच्चों कि आप सभी को class 10th का आपका जो मैथ का प्री बोर्ड का एग्जाम होने वाला है 16 दिसंबर को, इसकी आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो गई होगी, ठीक है, और अच्छे से आपने सारी चीज़ें समझ ली होंगी। ठीक है बच्चों, अब आपको क्या करना है, फटाफट से इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर करें बच्चों, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है ऐसी वीडियोस के लिए। साथ ही साथ अपने सभी दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर बताएं। और साथ ही आप सभी बच्चों को आपके 10th क्लास के मैथ के प्री बोर्ड के एग्जाम के लिए मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट। अच्छे से पेपर करके आना बच्चों, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।